नमस्कार दोस्तों, CRESCENT EDUCATION CLASSES में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज की स्पेशल वीडियो में हम हिस्ट्री के 200 प्रश्न लेकर आए हैं। ये प्रश्न आपको मदद करेंगे आगामी उत्तराखंड लोअर पीसीएस एग्जाम में, आगामी उत्तराखंड पीसीएस एग्जाम में। यह पेपर है उत्तराखंड प्रवक्ता मुख्य परीक्षा 2021 का। तो इससे रिलेटेड प्रश्न जरूर आयोग के आगे के एग्जाम में आएंगे, तो इस प्रश्न पत्र को पूरा देखकर जाएं, आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और जल्दी से इन प्रश्नों को खत्म करते हैं। तो देखिए दोस्तों, आज का पहला प्रश्न है, कर्मकांडों के विषय में विस्तृत जानकारी कहाँ प्राप्त होती है? कल्पसूत्र में, वेदों में, उपनिषदों में या फिर पुराणों में? तो इसका राइट आंसर है वेदों में। यजुर्वेद में ही कर्मकांडों के बारे में विस्तृत जानकारी प्राप्त होती है। आयोग ने इसका आंसर कल्पसूत्र दिया, जो कि गलत है, जो कि जैन धर्म से संबंधित है। ठीक है, आपको बताना है निम्न में से असत्य कथन चुनना है। धर्मसूत्रों के राजा अनुसार राजा कानून का निर्माता नहीं था, बिल्कुल सही। राजा कानून का रक्षक था, बिल्कुल सही, वो निर्माता नहीं रक्षक था। धर्मसूत्र ग्रामीण जीवन के प्रशंसक थे, बिल्कुल सही, वो शहरीकरण के पक्षधर नहीं थे। ठीक है, तो ये डी वाला ऑप्शन इसका करेक्ट है कि वो पक्षधर थे। ठीक है, आपको असत्य कथन को चुनना है। ठीक है, अगला देखिए, उदय उदयगिरी शिलालेख अंकित किसके द्वारा करवाया गया था? अच्छे लेवल का प्रश्न है। सनाकनिक के द्वारा दोस्तों उदय उदयगिरी शिलालेख अंकित करवाया गया था। आगे बढ़ते हैं, निम्न में से किसने देवराज, देवगुप्त और देवश्री की उपाधियां धारण की थी? तो दोस्तों इसका राइट आंसर है चंद्रगुप्त द्वितीय के द्वारा देवराज, देवगुप्त और देवश्री की उपाधियां धारण की गई। इनके सिक्कों में भी देवश्री नाम लिखा गया है। ठीक है, तो बी वाला ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। किसने कहा भारतीय ना तो किसी का बुरा करते हैं ना ही किसी का बुरा सहन करते हैं? तो ये मेगस्थनीज के द्वारा दोस्तों कहा गया था। काफ़ी इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है मेगस्थनीज, जो कि चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आए थे और यूनानी राजदूत थे और इनके द्वारा इंडिका की रचना की गई थी। ठीक है, लिच्छवी गणराज्य को निम्न में से किसने समाप्त किया? बहुत अच्छा प्रश्न मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ। अजातशत्रु के द्वारा इसका समापन किया गया था। हर्यक वंश के राजा थे, बिंबिसार के पुत्र थे, हर्यक वंश से दोनों रिलेटेड है। ठीक है, आगे देखते हैं, भारत का प्रथम मजदूर संगठन कौन सा है? तो ए I T you see. ठीक है, तो All India Trade Union Congress यानी कि एटक इसका आ, पहला मजदूर संगठन है। ठीक है, अगला देखिए, तोतई हिंद उपनाम से विख्यात प्रसिद्ध अमीर खुसरो निम्नलिखित में से किसके समकालीन नहीं थे? बहुत अच्छा प्रश्न है दोस्तों, तो ये इसका राइट आंसर है। मैं आपको बताऊं तो इल्तुतमिश से संबंधित नहीं है, इल्तुतमिश गुलाम वंश से संबंधित है। कुतुब कुतुबुद्दीन ऐबक के बाद आए थे इल्तुतमिश, जिन्होंने कि कुतुब मीनार का निर्माण कार्य पूरा करवाया था, शुरू करवाया था कुतुबुद्दीन ऐबक ने। उसके बाद गयासुद्दीन बलबन जो कि गुलाम वंश से हैं, उसके बाद मोहम्मद मोहम्मद बिन तुगलक, गयासुद्दीन तुगलक, अलाउद्दीन खिलजी, इन सबके दरबार में अमीर खुसरो रहे हैं। ठीक है, लेकिन इल्तुतमिश के उसमें नहीं रहे। इसमें देखिए निम्न में से कौन सा किला शिवाजी ने सर्वप्रथम जीता? तो तोरण का किला सर्वप्रथम शिवाजी ने जीता था। स्टार्टिंग में प्रतापगढ़, राजगढ़ इनके द्वारा जीते गए हैं तोरण भी। ठीक है, अगला देखिए, तहकीक हिंद सुप्रसिद्ध साहित्यिक कृति किसके द्वारा रची गई है? तहकीक हिंद या फिर किताब उल हिंद उसको बोलिए, अल बरूनी, मैंने आपको पहले बताया था, अल बरूनी के द्वारा दोस्तों इसकी रचना की गई है। ठीक है, अगला देखिए, महमूद गजनवी और मोहम्मद गौरी के आक्रमणों ने क्या किया? ठीक है, देखिए काफी अच्छे लेवल का प्रश्न है, इसको थोड़ा सा समझिए।
देखिए महमूद गजनबी है, महमूद गजनबी की इच्छा क्या थी? भारत की संपत्ति में लूट, ठीक है, भारत की धन संपत्ति को लूटना था। तो भैया उसने सोमनाथ में आक्रमण किया था, सत्रह बार सोमनाथ के मंदिर को लूटा था, ठीक है। लेकिन मोहम्मद गौरी को माना जाता है कि उसके कारण भारत में मुस्लिम शासन को स्थापित किया गया। तो भारत में मुस्लिम शासन का वास्तविक संस्थापक मोहम्मद गौरी माना जाता है। तो अब ये दोनों है तो दोनों का क्या बनेगा? दोनों का मिक्सचर ये बनेगा कि भाई भारतीय नरेशों की सैन्य दुर्बलता को इसने प्रकट किया कि जो भारतीय नरेश थे वो सैन्य रूप से दुर्बल थे, उस चीज़ को इसके द्वारा प्रकट किया गया, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए, अलाउद्दीन खिलजी बारह सौ छियानवे में अपने चाचा एवं संरक्षक की हत्या कर दिल्ली का सुल्तान बना। निम्न में से उसका कौन संरक्षक था? काफी अच्छा प्रश्न है, मैंने आपको बताया था जलालुद्दीन फिरोज खिलजी की हत्या की थी अलाउद्दीन खिलजी ने बारह सौ छियानवे में और उसके बाद वो सुल्तान बन गया था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, निम्न विदेशी यात्रियों में से किसने जहांगीर के शासनकाल में भारत की यात्रा की? तो वो थे दोस्तों फ्रांसिस्को पेलसार्ट, इनके द्वारा यात्रा की गई थी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, निम्न में से कौन प्रबल विरोधी था जिन्होंने बैरम खां के मार पतन का मार्ग प्रशस्त किया, ठीक है। बैरम खां कौन थे दोस्तों? ये अकबर के संरक्षक थे। तो अकबर की ढाई माँ थी माहम अनगा, आदम खां, जीजी अनगा और उसका पति शमसुद्दीन अतक खां, ये सभी दोस्तों बैरम खां के पतन का मार्ग इन, इनके द्वारा प्रशस्त किया गया, ठीक है। मुगल सैन्य व्यवस्था में अहदी क्या था? अहदी मनसबदारी प्रथा जो कि अकबर के द्वारा चलाई गई थी, तो उस समय जो शाही घुड़सवार होते थे उनको अहदी बोला जाता था, ठीक है। आगे देखिए, निम्नलिखित में से किस युद्ध के सर्वप्रथम तोप का प्रयोग दो पक्षों के द्वारा हुआ था? तो इसका राइट आंसर है पानीपत का प्रथम युद्ध पंद्रह सौ छब्बीस, जो कि बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में हुआ था। तो बाबर इसलिए विजय हुआ था क्योंकि उसने युद्ध में तोप का प्रयोग किया था। अगला देखिए, निम्न में से कौन सत्तारूढ़ होने पर औरंगजेब कहलाए? बहुत इंपॉर्टेंट है, मुइनुद्दीन मोहम्मद, ठीक है, मोइनुद्दीन मोहम्मद औरंगजेब का मूल नाम है, ठीक है। आगे देखिए, अकबर के दरबार में कौन सुविख्यात लेखक था जिसे जरी कलम की उपाधि दी गई? तो मोहम्मद हुसैन कश्मीरी, ठीक है, मोहम्मद हुसैन अल कातिब कश्मीरी, जिसको जरी कलम की उपाधि दी गई थी, ठीक है। अगला देखिए, निम्न में से शाहजहां के किस पौत्र पौत्रों का विवाह औरंगजेब की पुत्र पुत्रियों के संग हुआ था? तो सिफिर सिको, दारा सिको का पुत्र और इग्ज बख्श मुराद का पुत्र, इनका विवाह हुआ था। तो सी वाला सही है, इन दोनों के दोनों सही है, ठीक है। नूरजहां ने अपनी पुत्री लाडली बेगम का विवाह किस शहजादे से किया? अच्छे लेवल का प्रश्न है, शहरियार से किया था अपना विवाह, ठीक है, विवाह इस शहजादे से किया था अपनी पुत्री का इन्होंने, ठीक है। अगला देखिए, निम्न में से किससे शहजादे शाहजहां ने सितंबर सोलह सौ सत्तावन में अपनी बीमारी के कारण औपचारिक रूप से अपना उत्तरा-, उत्तराधिकारी युद्ध उत्तराधिकार के युद्ध टालने के लिए घोषित किया था? तो दोस्तों इसको दारा शिकोह को किया था, ठीक है, दारा शिकोह को किया था। और आपको उत्तराधिकार का युद्ध तो पता ही है, दारा शिकोह और औरंगजेब के बीच में हुआ था। तो ये उत्तराधिकार के युद्ध को टालने के लिए ही शाहजहां ने सोलह सौ सत्तावन में अपनी बीमारी के कारण औपचारिक रूप से अपना उत्तराधिकारी दारा शिकोह को घोषित किया था। अगला देखिए, सिर ए अकबर फारसी अनुवाद है किसका दोस्तों? उपनिषद का फारसी अनुवाद है और ये दारा शिकोह के द्वारा ही ये अनुवाद किया गया है, ठीक है, दारा शिकोह के द्वारा। अकबर के शासनकाल में प्रथम वजीर कौन था? तो वो था दोस्तों मुजफ्फर खान, ठीक है। वैसे देखा जाए तो इसका बैरम खां होना चाहिए, लेकिन बैरम खां अभी ऑप्शन में नहीं है। हालांकि ये माना जा सकता है कि भाई बैरम खां उसका पहला, क्योंकि संरक्षक भी था तो पहला वजीर भी माना जाता है, लेकिन यहाँ पर ऑप्शन के अकॉर्डिंग मुजफ्फर खां ही होना चाहिए, ठीक है। आगे देखते हैं, चलिए, निम्न में से किस संस्थान पर औरंगजेब के नश्वर शरीर का दफन हुआ? तो खुलदाबाग जगह है, यहाँ पर औरंगजेब को दफनाया गया। निम्न में से कौन सी पुस्तक अमीर खुसरो के द्वारा नहीं लिखी गई है? देखिए, खजाइन उल फतह, नूह सिपिहर, देव दीवी, देवल दीवी खिज्र खां, ये सभी लिखी गई है। नुस्खा ए दिलखुश इनके द्वारा नहीं लिखी गई है, तो सी वाला ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। निम्न में से कौन सा युद्ध बाबर से संबंधित नहीं है? बहुत इंपॉर्टेंट युद्ध है, चंदेरी, घाघरा, खानुआ। खानवा बाबर और राणा सांगा के बीच में, चंदेरी मेदिनी राय और बाबर के बीच में युद्ध हुआ था। घाघरा के युद्ध भी संबंधित है, लेकिन बिलग्राम का नहीं। बिलग्राम कन्नौज का युद्ध ये दोस्तों शाहजहाँ, सॉरी शाहजहाँ कह रहा हूँ मैं, हुमायूं और शेर शाह सूरी से संबंधित है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, ठीक। बिलग्राम का युद्ध कब हुआ था ये पूछा जाता है 1540 में, ठीक। निम्नलिखित सूफी संतों में से कौन सा चिश्ती संप्रदाय से संबंधित नहीं है? तो निजामुद्दीन औलिया, कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी, शेख फरीद, ये सभी संबंधित है। बहाउद्दीन जकारिया नहीं है, ये सोहरावर्दी संप्रदाय से संबंधित है, ठीक है, सोहरावर्दी, ठीक, सोहरावर्दी संप्रदाय से संबंधित है, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है, आपको बताना है, ठीक है। जहीरुद्दीन मोहम्मद बाबर, जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर, नसीरुद्दीन मोहम्मद हुमायूं, ये दोस्तों सभी सुमेलित है, लेकिन नूरुद्दीन मोहम्मद शाहजहाँ ये सुमेलित नहीं है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा नूरुद्दीन मोहम्मद शाहजहाँ, ठीक है। आगे देखिए, फरीद निम्नलिखित में से किस मध्यकालीन शासक का वास्तविक नाम था? बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, शेरशाह सूरी का वास्तविक नाम था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, विजयनगर राज्य की राजधानी हम्पी किस नदी के तट पर थी? ये तुंगभद्रा नदी के तट पर अवस्थित थी, ठीक है। इसमें से कौन सा शासक कश्मीर का अकबर के रूप में जाना जाता है? पीसीएस में भी आ चुका है पहले प्रश्न ये, जैन उल आबादीन को कश्मीर का अकबर के रूप में जाना जाता है, ठीक है। अगला देखिए, जियाउद्दीन बर्मी बर्नी के विषय में आपको निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। उनका जन्म गोलकुंडा में हुआ था, गलत। वह मोहम्मद बिन तुगलक का समकालीन था, बिल्कुल सही। वह तारीख फिरोज शाही का लेखक था, तो दोनों सही हैं, तो सी वाला ऑप्शन सही है, केवल दो और तीन सही है। अगला देखिए, निम्नलिखित में से किस कृति को उसके अरबी अनुवादकों ने रज्मनामा, रज्मनामा क्या है दोस्तों? महाभारत, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप देख लेना। विजयनगर के शासक कृष्णदेव राय ने कौन सा नगर बसाया? तो नागलपुर इन्होंने बसाया था अपनी माता की याद में, ठीक है। इसके बाद देखिए आगे प्रश्न बढ़ते हैं, किस सूफी संप्रदाय ने योग की क्रिया को अपनाया था? ठीक है, किस सूफी संप्रदाय ने अपने योग की क्रिया को अपनाया था? तो दोस्तों जो सत्तारी थे इन्होंने योग क्रिया को अपनाया था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म गलत है? तबाकते नासिरी मिनहासुस सिराज की, बिल्कुल सही है। तारीख ए फिरोज भी पढ़ा, जियाउद्दीन बरनी की है, ठीक है। इसके बाद देखिए ताजुल मासिर हसन निजामी की, ये सारे आ चुके हैं, ठीक है। लेकिन तारीख ए मुबारक मुबारक शाही इसामी की नहीं है, सी वाला ऑप्शन इसका सही है, सी वाला ऑप्शन आ, मतलब करेक्ट है, ठीक है। दारा शिकोह द्वारा उपनिषदों को फारसी का अनुवाद किस, अभी देखिए ऊपर ही प्रश्न पड़ा है, दारा शिकोह द्वारा उपनिषद को फारसी में किस उपनाम से अनुवादित किया गया? सिर ए अकबर, अभी मैंने आपको बताया, ठीक है। अगला देखिए, तिब्ब ए सिकंदरी जिस जिसे संस्कृत संस्कृत स्रोतों से संकलित किया गया था का संबंध किससे है दोस्तों? इसका संबंध चिकित्सा से संबंधित है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, मानव जीवन के किस पाषाण युग को क्रांति बोला गया था? तो भाई क्रांति कब आई थी? नव पाषाण काल में आई थी, ठीक है, नव पाषाण काल को बोला जाता है, ठीक है। निम्न में से किसने हैदराबाद में चार मीनार का निर्माण किया था? तो देखिए किसने निर्माण किया था दोस्तों? ये किया था मोहम्मद कुली कुतुब शाह ने, ठीक है, मोहम्मद कुली कुतुब शाह के द्वारा चार मीनार का निर्माण किया गया था, ठीक है। हुन किस हेतु की इकाई थी? तो हुन क्या थी दोस्तों? एक मुद्रा की इकाई थी, ठीक है, मुद्रा की इकाई थी हुन, ठीक है। उर्फी और नजीरी कौन थे? उर्फी और नजीरी दोस्तों कौन थे? ये फारसी कवि हुआ करते थे, उर्फी और नजीरी, ठीक है। उर क्या था? उर क्या था दोस्तों? ये ग्राम की साधारण सभा हुआ करती थी, ग्राम की साधारण सभा को क्या बोलते थे? उर, ठीक है। अगला देखिए, फुतूह उस सलातीन, फुतूह उस सलातीन रचना का संबंध किस इतिहास से दोस्तों? ये बहमनी इतिहास से संबंधित है, ठीक है, बहमनी इतिहास से इनका रिलेशन है। निम्न में से किसने कोक शास्त्र का फारसी भाषा में अनुवाद किया था? तो ये थे दोस्तों जिया नक्सबी, ठीक है, कोक शास्त्र का फारसी भाषा में अनुवाद करने वाले थे जिया नक्सबी, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए, बड़ा महत्वपूर्ण, इटली का यात्री निकोलो डी कांटी किस वर्ष विजयनगर आया था? तो ये दोस्तों आया था 1420 में, ठीक है। तो इसका राइट आंसर कितना हो जाएगा? 1420, सी वाला ऑप्शन करेक्ट, ठीक है। बहुत सारे प्रश्न डिस्कस करने हैं तो इसलिए मैं जल्दी जल्दी बढ़ा रहा हूँ, आप चाहे तो वीडियो को आराम से पॉज करके भी चला सकते हैं, ठीक है। लिंगायत आंदोलन के प्रवर्तक कौन थे दोस्तों? ये कौन थे? बासव और चन्ना बासव, ठीक है, ये लिंगायत आंदोलन के प्रवर्तक थे, ठीक है। चचनामा, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट, सिंध के साहित्य से रिलेटेड प्रश्न भी आया था, किस मूल भाषा में लिखी गई? तो अरबी भाषा में दोस्तों स्टार्टिंग में लिखी गई थी, ठीक है। अगला देखिए, 1580 में अकबर का साम्राज्य कितने प्रांतों में बटा था? ये प्रश्न मैंने आपको पहले ही बताया था, 12 प्रांतों में ये बटा गया था, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? 12, ठीक। निम्न में से किस सुल्तान ने चालीस दालिसा को भंग किया? बहुत इंपॉर्टेंट, चालीसा दल को किसने भंग किया था? तो इसका था राइट आंसर गयासुद्दीन बलबन, ठीक है। तो गयासुद्दीन बल ने, बलबन ने चालीसा दल को समाप्त किया था। अगला देखिए, चार्टिस्ट आंदोलन का महत्व किस देश से है? तो ये इंग्लैंड से संबंधित है, ठीक है, इंग्लैंड से संबंधित है। ये वैसे देखा जाए तो वर्ल्ड हिस्ट्री का क्वेश्चन आ गया। वर्ल्ड हिस्ट्री के क्वेश्चन को हम नहीं करेंगे क्योंकि ये हमारे सिलेबस में नहीं है। उत्तराखंड लोअर पीसीएस हो चाहे उत्तराखंड पीसीएस, उसमें वर्ल्ड हिस्ट्री नहीं आती है, तो उनको हम इसमें अभी स्किप कर देंगे, ठीक है। अगला देखिए, गुलरुखी उपनाम से कौन सा सुल्तान कविताएं लिखता था? बहुत बार प्रश्न आ चुका है, सिकंदर लोदी, ठीक है। सिकंदर लोदी गुलरुखी उपनाम से कविताएं लिखता था। किस संदर्भ में कहा गया कि भारतीय श्रमिक वर्ग की धारणा भारतीय जनता की धारणा की जड़ें जब शुरू नहीं हुई तब तक अस्तित्व में नहीं था? तो ये जो स्टेटमेंट है दोस्तों भारतीय नौसेना विद्रोह से संबंधित है, ठीक है। विजयनगर के किस नरेश ने तुंगभद्रा नदी पर पानी की कमी को दूर करने के लिए बांध बनवाया था? तो ये थे देवराय प्रथम।
अभी हमने पढ़ा कि भाई जो विजयनगर की जो राजधानी हम्पी है वो किस नदी के किनारे है? तुंगभद्रा, ठीक है। तो देवराय प्रथम ने पानी की कमी को दूर करने के लिए तुंगभद्रा पर बांध बनवाया था, ठीक है। अब देखिए किस शासक ने सिजदा एवं पैबोस की प्रथा को अंतिम रूप से दरबार में बंद करवाया। देखिए प्रश्न आया था वीडियो वीडियो में सजदा और पैबोस, उस प्रथा को किसने स्टार्ट किया था? बलबन ने किया था, ठीक है। अब इसको खत्म किसने किया? तो खत्म किया था शाहजहां ने, ठीक है। अगला देखिए गुरु तेग बहादुर की हत्या किस मुगल शासक के काल में हुई थी? तो ये औरंगजेब के काल में हुई थी, ठीक है। मुगल काल में अधिकांश बाग बगीचा किसने लगवाए थे? तो जहांगीर के शासनकाल में सबसे ज्यादा बाग बगीचे लगे थे, ठीक है। अगला देखिए निम्न में से किसने तेरह जून अठारह सौ सत्रह की पुणे की संधि में हस्ताक्षर किए थे? तो बाजीराव द्वितीय के द्वारा करे गए थे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, ओके। अगला देखिए निम्न में से किस शासक ने श्रीरंगपट्टम में स्वतंत्रता का वृक्ष लगाया था? तो टीपू सुल्तान के द्वारा ये लगाया गया था, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। आगे देखिए न्यू इंडिया समाचार पत्र किससे संबंधित है? तो न्यू इंडिया किससे संबंधित है दोस्तों? एनी बेसेंट से ये संबंधित है, ठीक है। आगे देखते हैं कल तक कलकत्ता के सुप्रीम कोर्ट का प्रथम मुख्य न्यायाधीश कौन था? तो दोस्तों वो थे एलिजा हेम्पे, ठीक है। ये प्रश्न तो खैर कई बार आ चुका है। सिंधु व कान्हू किस आंदोलन के नेतृत्व करता थे? तो वो थे संथाल, ठीक है। इन्होंने इस आंदोलन का को लीड किया था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, चलिए अब आपको क्या करना है? सुमेलित करना है। चलिए ठीक है, राजा राममोहन राय, देखिए राजा राम, जो राजा राममोहन राय दोस्तों वो किससे संबंधित थे? वो आपके किससे संबंधित थे? आत्मीय सभा से, ठीक है। अब देखिए विवेकानंद, ये तो पता ही आपको किससे संबंधित है? रामकृष्ण मिशन से, ठीक है। तो देखा जाए तो आपको पता है कि भाई विवेकानंद रामकृष्ण मिशन से, तो यानी कि बी वाला ऑप्शन पहले ही करेक्ट बन जाता है, क्योंकि यहाँ पर सी का संबंध किससे? चौथे से, ठीक है। तो आपको पता लग जाएगा भाई राजा राममोहन राय आत्मीय सभा, देवेंद्र नाथ टैगोर, देवेंद्र नाथ टैगोर किससे संबंधित है दोस्तों? तत्वबोधिनी सभा से। आत्मा राम, आत्मा राम पांडुरंग दोस्तों किससे संबंधित है? प्रार्थना समाज के संस्थापक हैं, ठीक है। तो देख लीजिए राजा राममोहन राय आत्मीय सभा, ठीक है, देवेंद्र नाथ टैगोर तत्वबोधिनी सभा, विवेकानंद रामकृष्ण मिशन और आत्माराम पांडुरंग प्रार्थना समाज, ठीक है। दो एक चार तीन बन रहा है ना, दो एक चार तीन, ठीक हो गया। तो बस आपको एक एक आध चीज़ें पता लग जाए तो बस खत्म। अगला देखिए अठारह सौ बयासी में इंडियन एजुकेशन कमीशन की अध्यक्षता किसने की? अठारह सौ बयासी में जो भारतीय शिक्षा आयोग था, कौन था भाई? डब्ल्यू डब्ल्यू हंटर, ठीक है। हंटर आयोग सभी लोग जानते हैं, ये प्रवक्ता का पेपर है, खासकर जिन्होंने दिया होगा वो तो करके आए होंगे, ठीक है। सुविख्यात झंडा गीत झंडा ऊंचा रहे हमारा के लेखक है श्यामलाल गुप्त पार्षद, ठीक है, श्यामलाल गुप्त पार्षद। अगला देखिए एक्सला चैपल संधि से कौन सा युद्ध समाप्त हुआ था? तो प्रथम कर्नाटक युद्ध इससे समाप्त हुआ था। ये अच्छा प्रश्न है, ठीक है। अगला देखिए निम्न में से किस चार्टर द्वारा भारत में ईसाई धर्म प्रचारकों को आने की अनुमति दी गई थी? तो चार्टर एक्ट है अठारह सौ तेरह, बहुत इंपॉर्टेंट ये चार्टर एक्ट है अठारह सौ तेरह, इसमें काफ़ी सारे प्रावधान हुए थे, इसको आप समझ लीजिएगा, इसको आप पढ़ के जाइए, ठीक है। ब्रिटिश का, ब्रिटिश <clears throat> इसके द्वारा जो हमारी जो कंपनी थी, कंपनी का जो एकाधिकार था वो पूरी तरह से समाप्त कर दिया गया था 1813 के चार्टर एक्ट के द्वारा, ठीक है। तो ये सारे के सारे आप ईस्ट इंडिया कंपनी का ना, तो ये सब चीज़ें आप पढ़ के जाइएगा। इसी तरह से 1813 में प्रावधान किया था कि भारतीय शिक्षा में कुछ पैसा लगाया जाएगा, ठीक है। तो इस अठारह सौ तेरह के चार्टर एक्ट को आप जरूर पढ़ के जाएँ, ठीक है। अगला देखिए, कौन सा दस्तावेज भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा बोला जाता है? तो अठारह सौ चौवन का वुड डिस्पैच, वुड का घोषणा पत्र भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा बोला जाता है, ठीक है। अगला देखिए, बनारस में संस्कृत कॉलेज की स्थापना किस, किसने की थी? ये प्रश्न भी अभी आया था, जोनाथन डंकन के द्वारा ये की गई थी, ठीक है। UpPCS में भी प्रश्न आया था, तो देखिए वहां से लेके वहां से यहाँ उठा के डाल दिया उस प्रश्न को, ठीक है। आगे देखिए, यह किसने कहा था कि इस दरिद्रता के समान दरिद्रता वाणिज्य के इतिहास में ही शायद ही कभी रही हो, बुनकरों की हड्डियां भारत के मैदानों को विरंजित कर रही हैं। विलियम बेंटिंक के द्वारा यह कथन दोस्तों कहा गया है, ठीक है। किसके नेतृत्व में अंग्रेजी सेना ने पोर्टानोवा में हैदर अली को पराजित किया था? बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आयरकूट के द्वारा किया गया था, ठीक है। तो पोर्टानोवा में आयरकूट और हैदर अली का युद्ध हुआ था, जिसमें हैदर अली को पराजित किया था आयरकूट ने, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। एनी बेसेंट <clears throat> होर होम रूल आंदोलन को प्रारंभ करने के लिए उत्तरदायी थी, बिल्कुल सही है। थियोसोफिकल सोसाइटी की संस्थापिका थी, नहीं, संस्थापिका नहीं थी, ठीक है। इंडियन नेशनल कांग्रेस की एक बार अध्यक्ष रही, बिल्कुल सही। तो एक और तीन इसका राइट आंसर होना चाहिए, ठीक है। आगे देखिए, वर्नाक्यूलर प्रेस अधिनियम किस वर्ष पारित किया गया? 1878। बहुत इंपॉर्टेंट है ये प्रश्न, तो बेसिक्स हैं जो कि बार बार पूछे जाते हैं। अगला देखिए, यूरोप के एक अच्छे पुस्तकालय की अलमारी का केवल एक भाग अरब के संपूर्ण इतिहास के बराबर है। बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों ये तो कथन ही बहुत बार बोला गया है, लॉर्ड मैकाले, ठीक है। भारत में अंग्रेजी शिक्षा के संस्थापक ये लॉर्ड मैकाले, मैकाले मिनट्स इनसे रिलेटेड है, और ये बीएड जब आप करते होंगे तब भी बताया गया होगा, स्टेटमेंट कई बार बोला गया है, और लॉर्ड मैकाले इसका राइट आंसर है, ठीक है। लोकहितवादी किसे बोला गया? गोपाल हरि देशमुख को, ठीक है, गोपाल हरि देशमुख को लोकहितवादी बोला गया, ठीक है। अगला देखिए, poverty and un British rule in India, Dadabhai Naoroji की बुक है, कब हुई थी प्रकाशित? मैंने अभी आपको बताया भी था कुछ देर पहले, 1901 में, ठीक है। कुछ देर का पहले का मतलब कुछ समय पहले बताया था, ठीक है। जेल में भूख हड़ताल के कारण किस स्वतंत्रता संग्रामी की मृत्यु हुई थी? भगत सिंह की नहीं हुई, विपिन चंद्र पाल की नहीं हुई, सुभाष चंद्र बोस की नहीं हुई, जतिन दास की हो गई थी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। शिक्षा के विकास हेतु कलकत्ता में एशियाटिक एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल सत्रह सौ तिरासी स्थापना किसने की? विलियम जोन्स ने। कई बार ये प्रश्न आ चुका है, ये प्रश्न तो ऐसा लगता है कि हर प्रश्न हर एग्जाम में ही आ जाता है, ठीक है। अगला देखिए, उन्नीस सत्रह सत्रह अठारह में चंपारण सत्याग्रह द्वारा कृषकों की समस्या के निदान हेतु महात्मा गांधी ने एक नई टेक्निक और मूल पद्धति को अपनाया था। तो उन्होंने क्या किया था कि कृषकों के कष्टों की जानकारी हेतु क्रमिक एवं आधिकारिक जांच की थी, ठीक है। तो ये नई टेक्निक चंपारण सत्याग्रह में उन्होंने अपनाई थी, ठीक है। अगला देखिए, सत्याग्रह सभा का संगठन किसने किया जिनके सदस्यों ने रोलेट एक्ट को मानने से मना कर दिया? तो भाई महात्मा गांधी का नेतृत्व था उस समय पर, तो उनके नेतृत्व में क्या हुआ कि रोलेट एक्ट को ना मानने की शपथ ली गई। तो सत्याग्रह सभा का संगठन महात्मा गांधी जी के द्वारा किया गया, ठीक है। उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत विभाजन के पश्चात बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, संयुक्त रक्षा समिति का सर्वोच्च कमांडर किसे बनाया गया, जिसे सैन्य कर्मचारियों, हथियारों व युद्ध सामग्रियों के विभाजन की ज़िम्मेदारी सौंपी गई? तो भाई जब 1947 में भारत का विभाजन हुआ तो संयुक्त रक्षा समिति का सर्वोच्च कमांडर बनाया गया था क्लाउड ऑचिनलेक को, ठीक है। क्राउड क्लाउड ऑचिनलेक थे, इनके पास सैन्य कर्मचारी, हथियार और युद्ध सामग्रियों के विभाजन की की ज़िम्मेदारी इनको सौंपी गई थी, ठीक है। अगला देखिए, बहुचर्चित ब्लैक होल घटना का मुख्य रचयिता कौन है? तो ब्लैक होल घटना के मुख्य रचयिता कौन है दोस्तों? वो हैं आपके जे जेड होलवेल। तो ठीक है, जे जेड होलवेल इसके रचयिता हैं, ठीक है। किस वर्ष भारत के गवर्नर जनरल को वायसराय की उपाधि दी गई? अठारह सौ अट्ठावन में। तो कौन थे? लॉर्ड कैनिंग, ठीक है। अगला देखिए, बाल गंगाधर तिलक को छह वर्षों की कारावास के पश्चात कब रिहा मुक्त किया गया? तो 16 जून 1914 को इनको छह वर्ष की कारावास के बाद मुक्त किया गया था। लॉर्ड मेयो ने कौन सी नीति अपनाई थी? इन्होंने वित्तीय विकेंद्रीकरण की नीति इनके द्वारा अपनाई गई थी, ठीक है। अगला देखिए, एक युवा वकील के रूप में दक्षिण अफ्रीका के डरबन में गांधी जी का पर्दापण कब हुआ? तो एक युवा वकील के एडवोकेट के रूप में गांधी जी कब आए? तो वो आए थे अठारह सौ तिरानवे में, ठीक है, 1893 में, ठीक है। यूपी किसान सभा का गठन कब हुआ? यूपी किसान सभा का गठन हुआ था फरवरी 1918 में, ठीक है। फरवरी 1918 में यूपी किसान सभा का गठन हुआ था। आगे बढ़ जाते हैं जल्दी जल्दी। वित्तीय विकेंद्रीकरण की नीति किसने अपनाई? अभी ऊपर बताया था लॉर्ड मेयो के द्वारा वित्तीय विकेंद्रीकरण की नीति अपनाई गई, ठीक है। अगला देखिए, 1901 में सर कॉलिन स्कॉट मॉनक्रीफ की अध्यक्षता में एक आयोग किसकी जांच हेतु नियुक्त किया गया था? दोस्तों ये उन सिंचाई की जांच के लिए सर स्कॉट मॉनक्रीफ की अध्यक्षता में आयोग को गठित किया गया था, ठीक है। आगे देखते हैं, रूट एंड ब्रांच सुधार थॉमस रॉबर्टसन ने किसे सुधारने के लिए नियुक्त किया? तो दोस्तों रेलवे की दशा को सुधारने के लिए किया था रूट एंड ब्रांच सुधार, ठीक है। आगे बढ़ते चले जाते हैं। अक्टूबर 1921 में ब्रिटिश सरकार ने एक राजस्व आयोग किसकी अध्यक्षता में नियुक्त किया? तो भाई राजस्व आयोग किसकी अध्यक्षता में नियुक्त किया गया था अक्टूबर 91 में? तो ये किया गया था दोस्तों सर इब्राहिम रहमतुल्लाह, ठीक है। तो ये सर इब्राहिम रहमतुल्लाह की अध्यक्षता में एक राजस्व आयोग की आ, का गठन किया गया था ब्रिटिश सरकार के द्वारा अक्टूबर 1981 में, ठीक है। आगे देखिए, आर्थिक निकास के सिद्धांत का मुख्य तत्व क्या है दोस्तों? वो है होम व्यय, मतलब जो गृह व्यय होता है वो आर्थिक निकास के सिद्धांत का मुख्य तत्व। अगर आप इसको इंग्लिश में देखें तो ज़्यादा बेटर समझेंगे, द ड्रेन ऑफ वेल्थ, ठीक है। तो ड्रेन ऑफ वेल्थ क्या होता है? होम चार्जेस। तो होम चार्जेस ये इसका एक मुख्य कंपोनेंट है, ठीक है। अगला देखिए, किसने कहा कि भारत और ब्रिटेन के आर्थिक हित प्रत्येक क्षेत्र में टकराते हैं? ब्रिटेन और भारत के आर्थिक हित प्रत्येक क्षेत्र में टकराते हैं। ये कथन किसके द्वारा किया गया था दोस्तों? ये जवाहरलाल नेहरू ने कहा था। भारत में अनौद्योगिकरण को मिथक किसने कहा? ठीक है, तो ये कहा था, कहा था दोस्तों मोरिस डी मोरिस के द्वारा ये कथन बोला गया है, अनौद्योगिकरण को मिथक किसने बोला था? मॉरिस डी मॉरिस के द्वारा। दक्षिण भारत के बुरे शासक किसको वर्णित किया जाता है? दोस्तों कलम्ब्रो को कहा जाता है दक्षिण भारत के बुरे शासक। ठीक है, बुरे शासक जो थे कलब्र, ठीक है, तो कलम्ब्रो को बोला जाता है। आगे बढ़ते हैं। ओके, किसने कहा रेलवे व्यवस्था ही भारत की आधुनिक युग का अग्रदूत बन जाएगी? तो रेलवे व्यवस्था ही भारतीय भारत का आधुनिक युग का अग्रदूत बनेगी कार्ल मार्क्स के द्वारा ये दोस्तों बोला गया है। ठीक है, हालांकि रेलवे से कौन संबंधित है? लॉर्ड डलहौजी संबंधित है। ठीक है, अगला देखिए दादा भाई नौरोजी के अनुसार एक भारत की प्रति व्यक्ति आय अठारह सौ सड़सठ अड़सठ में क्या थी? तो बीस रुपये। ठीक है, दादा नेहरू दादा भाई नौरोजी वो पहले व्यक्ति थे जिन्होंने संपूर्ण भारत की प्रति व्यक्ति आय निकाली थी, बीस रुपये इन्होंने गणना की थी उस समय। ठीक है, ठीक है, अगला देखिए I N A सैनिकों के नाम बताइए जिनके मुकदमे की सुनाई दिल्ली के लाल किले में हुई थी। बहुत अच्छा प्रश्न है दोस्तों। तो captain P K Sehgal, captain Shah Nawaz Khan, Guru Bakhsh Dhillon सभी की हुई थी। ठीक है, तो इन सभी की सुनवाई दिल्ली के लाल किले में हुई थी। ठीक है, अगला देखिए मुस्लिम लीग द्वारा मुक्ति दिवस कब मनाया गया? सिंपल है, उन्नीस सौ उनचालीस में मनाया गया था। ठीक है, इसके बाद उन्नीस सौ चालीस में पाकिस्तान की मांग की गई थी इनके द्वारा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। चलिए, आधिकारिक रूप से पाकिस्तान की मांग निम्न में से किस वर्ष में की गई थी? तो उन्नीस सौ चालीस में की गई थी। ठीक है, भारत में पहला ईसाई मिशन कहाँ स्थापित हुआ था? तो ये सेरामपुर में स्थापित हुआ था। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित कृषक आंदोलन में से कौन सा कालक्रम अनुसार अंतिम है? सबसे अंतिम कृषक आंदोलन दोस्तों कौन सा है? तो वो कौन सा है दोस्तों? वो है तेभागा। ठीक है, भगवत गीता का अंग्रेजी में अनुवाद सर्वप्रथम किसने किया था? तो चार्ल्स विल्किंस। ठीक है, इन्होंने किया था भगवत गीता का अंग्रेजी में अनुवाद। ठीक है, राष्ट्रीय वंदे गीत वंदे मातरम किस बांग्ला उपन्यास से लिया गया? आनंद मठ से लिया गया। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। निम्न में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? अल हिलाल मौलाना अबुल कलाम आजाद सही है, नेशनल हेराल्ड जवाहरलाल नेहरू, संवाद कौमुदी राजा राम मोहन राय, मराठा गोपाल कृष्ण गोखले नहीं है, बाल गंगाधर तिलक है। ठीक है, आगे देखिए दास प्रथा का उन्मूलन निम्न में से किस अधिनियम के द्वारा हुआ? अठारह सौ तैंतीस का अधिनियम था, लॉर्ड विलियम बेंटिंक थे उस समय पे। ठीक है, गवर्नर जनरल। इसके बाद आगे बढ़िए, प्रार्थना समाज का संस्थापक अध्यक्ष कौन था? आत्माराम पांडुरंग, जैसे कि मैंने अभी आपको बताया था आत्माराम पांडुरंग प्रार्थना समाज के संस्थापक थे। ठीक है, ऊपर अभी हमने डिस्कस किया था। ठीक, इसके बाद देखिए अगला, देखिए आगे के जो प्रश्न है दोस्तों ये आ, हैं related to, they are related to world history, ठीक है। तो अभी हम इसको डिस्कस नहीं करेंगे क्योंकि ये हमारे आने वाले हैं भी नहीं और हम इनको पढ़ के अपना समय वेस्ट नहीं करेंगे। हम सीधे आगे के उन प्रश्नों को देखेंगे जो कि भारतीय इतिहास से संबंधित है, ठीक है, क्योंकि ये प्रश्न आपके नहीं आएंगे। हिटलर विटलर से हमारा कोई रिलेशन नहीं है, ठीक है। इंडिया के परिप्रेक्ष्य में अगर कुछ होगा तो, तो हो सकता है, लेकिन ये नहीं आएगा, ठीक है। आगे बढ़ते चले जाते हैं। ओके, अब देखिए दोस्तों, अभी का अब अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा हड़प्पाकालीन स्तर हरियाणा में अवस्थित है? अब देखिए, मैंने तो ये सारा आपको प्राचीन भारत बहुत अच्छे से पढ़ा है, हालांकि हमने अभी मध्यकालीन भारत मिडिल में ही रोक दिया था। उसके बाद हम जरूर अब मध्यकालीन भारत को भी शुरू करेंगे और आधुनिक भारत का इतिहास भी पढ़ेंगे। पीसीएस के लिए विशेष सीरीज अब शुरू करने वाले हैं, तो अब उसमें क्या रहेगा कि हम पूरा इतिहास को बहुत अच्छी जल्दी से खत्म करेंगे। इसके अलावा इकोनॉमिक्स एंड पॉलिटी को भी शुरू करने वाले हैं। अगला देखिए, हड़प्पाकालीन स्थल दैमाबाद कहाँ पर है दोस्तों? महाराष्ट्र में यह अवस्थित है, ठीक है। अगला देखिए, गिरिव्रज एक समय पर किस महाजनपद की राजधानी थी? गिरिव्रज राजगृह मगध की, ठीक है। अगला देखिए, निम्न में से कौन सा स्थान गौतम बुद्ध से संबंधित नहीं है? सारनाथ क्या दिया था? प्रथम भाषण, कुशीनगर में मृत्यु हुई थी और उसके बाद बोध गया में इनको ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। पावापुरी से संबंधित है, महा, ये किससे संबंधित है? महावीर जैन से संबंधित है, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा संत शुद्ध अद्वैतवाद के प्रचारक है? तो कौन है दोस्तों? वल्लभाचार्य, ठीक है। अगला देखिए, पाटलिपुत्र को तक्षशिला से जोड़ने वाला मार्ग किसकी देन था? मौर्य साम्राज्य की देन था, ठीक है। झेलम नदी का मूल्य नाम क्या था? कि मूल नाम क्या था दोस्तों? झेलम का क्या है? वितस्ता। सुतुद्री का क्या है? सतलज। ये सारा आपको बता रखा है स्टार्टिंग की वीडियोज में हमने, ठीक है। मौर्य काल में कौन सी प्रकार की भूमि राज्य की आय का प्रमुख स्रोत थी? तो आपको बताया था ना, सीता भूमि होती थी, वो राज्य की आय का प्रमुख स्रोत थी, इसलिए सीता अध्यक्ष भी रखे जाते थे, ठीक है। अगला देखिए, दान देश को खान देश के लिए नाम किसने दिया? तो दान देश को खान देश के लिए नाम दिया था अकबर ने, ठीक है। अगला देखिए, निम्न में से कौन सी पुस्तक तमिल व्याकरण से संबंधित है? तो तोल कप्पियम, तोल कप्पियम संबंधित है तमिल व्याकरण से। चरक किसके समकालीन था? कनिष्क का राज्यवैद्य था, ठीक है। स्वप्नवास वदतम सारा बताया गया, भास के द्वारा ये लिखी गई है, ठीक है। महाबलीपुरम के शिला मंदिर किस पांड्य राजवंश से संबंधित है? महाबलीपुरम के रथ मंदिर, शिला मंदिर ये पल्लव वंश से संबंधित है, नरेंद्र सिंह वर्मन, ठीक है, नरसिंह वर्मन, नरेंद्र कह रहा हूं मैं, नरसिंह वर्मन, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, चलिए। इसके बाद देखिए, सिलाप्पिदिकारम महाकाव्य के लेखक कौन है? तो वो है इलेंगो अडिगल, ठीक है। सीरा शब्द किसके लिए प्रयोग होता था दोस्तों? हल के लिए प्रयोग होता था, ठीक है। मेसोपोटामिया की लिपि जानी जाती है कुनीफॉर्म लिपि यानी कीलाक्षर लिपि जानी जाती है, ठीक है। अगला देखिए, आ, किसने तत्व प्रकाश ग्रंथ की रचना की थी? ये भी एक अच्छे लेवल का प्रश्न है। तो तत्व प्रकाश ग्रंथ की रचना दोस्तों की गई थी भोज के द्वारा, ठीक है। अगला देखिए, 620 321 ईस्वी पूर्व में शहरों का विकास उन स्थानों के पास हुआ जहां पर कुछ विशेष प्रकार के शिल्पों का उन ग्रामों में प्रचलन था जो व्यापारिक केंद्र भी थे। सही उत्तर कौन कौन से विशेष मतलब व्यापारिक व्यापार थे वो थे कुमारगिरी, बड़ेगिरी, वस्त्रों की बुनाई सभी थे, ठीक है। आगे देखिए अश्वमेघ यज्ञ का कर्ता कौन कौन है? पुष्यमित्र शुंग, समुद्रगुप्त, प्रवरसेन, पुलकेशिन प्रथम सभी ने अश्वमेघ यज्ञ किया है, ठीक है। निम्न में से किस चोल शासक ने रामानुज को उत्पीड़ित किया और अपने राज्य से बाहर निकाल दिया? बहुत अच्छा प्रश्न कुलोतुंग प्रथम ने किया था चोल शासक, ठीक है। अगला देखिए निरालंब सरस्वती, यानी कि सरस्वती अब निरक्षय हो गई, एक कवि द्वारा किसकी मृत्यु पर कहा गया? तो भोज परमार की मृत्यु पर यह बोला गया था, ठीक है, कि सरस्वती अब निरक्षय हो गई। वह श्री विजय शासक जिसने राजराज प्रथम के काल में अपने पिता द्वारा नागपटना में आरंभ किए गए बौद्ध विहार के निर्माण को पूरा करवाया, तो वो थे मार विजयोतुंग वर्मन, ठीक है। इनके पिता ने नागपटना में बौद्ध विहार को शुरू करवाया था और इस कार्य को पूरा करवाया मार विजयोतुंग ने, मतलब इसको खत्म करवाया, ठीक है। राजराज प्रथम के समय के थे, श्री विजय शासक थे, ठीक है। भारत के सबसे पहले आहत सिक्के किस धातु के बने? चांदी के बने, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, किस अभिलेख में पुष्यमित्र द्वारा दो अश्वमेघ यज्ञ संपादन करने का उल्लेख मिलता है? तो धनदेव का अयोध्या अभिलेख है, वहां पर पुष्यमित्र शुंग द्वारा पता लगता है कि इन्होंने दो अश्वमेघ यज्ञ का संपादन किया था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, निम्न में से कौन से अभिलेखों में अकाल से निपटने के उपायों का उल्लेख है? सोहगौरा ताम्रपत्र और महास्थान अभिलेख, यहाँ पर इसका उल्लेख किया गया है, ठीक है। तो सी वाला ऑप्शन करेक्ट है। अशोक का समकालीन मिस्र का शासक कौन था? बताया मैंने आपको, टालमी द्वितीय फिलाडेल्फस, ठीक है। अगला देखिए, राष्ट्रकूट राजा दंती दुर्ग ने हिरण्यगर्भ महादान समारोह अनुष्ठान कहाँ मनाया था? तो दंती दुर्ग राष्ट्रकूट के शासक थे, इन्होंने कहाँ बनाया था दोस्तों? ये बनाया था आई थिंक उज्जैन में, ठीक है, उज्जैन में बनाया था, ठीक है, उज्जैन ही इसका सही आंसर है, तो उज्जैन में बनाया था, ठीक है। निम्नलिखित में से मौर्य प्रशासन में सन्निदाता, अब देखिए सन्निदाता मैंने आपको बताया था कोषागार, ठीक है, मौर्य प्रशासन में सन्निदाता किसको बुलाया जाता था? कोषागार को बुलाया था। निम्न में से कौन एक कवि व संगीतज्ञ था जो कविराज व कवियों के शासक के उपनाम में प्रसन्नता वो होता? तो कविराज के नाम से कौन जाता जाना जाता था दोस्तों? समुद्रगुप्त, ठीक है, भारत का नेपोलियन, ठीक। आगे बढ़ते हैं, स्तूप जहां बुद्ध एवं उनके मुख्य शिष्यों ने के शारीरिक या शारीरिक अवशेष रखा जाता है उनको जाना जाता है, ठीक है, तो उनको बुलाया जाता है शरीरिका, ठीक है। शरीरिका एक ऐसी जगह है जहाँ पर बुद्ध और जो उनके मुख्य शिष्य होते हैं उनके शरीर के अवशेषों को रखा जाता है, ठीक है। कनिष्क बौद्ध धर्म के किस शाखा का अनुयायी था? कई बार बता दिया, महायान का अनुयायी था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब आपको क्या करना है, शासक और उसकी पत्नी को सुमेलित करना है, ठीक है। ये थोड़ा टफ लेवल का प्रश्न है, हर कोई इसको नहीं कर सकता है क्योंकि इसमें मिलान करना बड़ा मुश्किल हो जाता है, तो लेकिन चलिए फिर भी कोई नहीं, हमें आंसर पता है इसके क्या क्या है, तो चलो हमारे लिए बहुत ईजी है इसको मिलान करना, लेकिन फिर भी मैं मानूंगा बहुत टफ लेवल का क्वेश्चन है। देखिए चंद्रगुप्त प्रथम की थी कुमार देवी, ठीक है, कुमारी देवी, और समुद्रगुप्त की थी दत्ता देवी, ठीक है, और चंद्रगुप्त द्वितीय की थी कुबेर नाग और कुमार गुप्त की थी अनंत देवी, ठीक है। तो चंद्रगुप्त प्रथम की कुमार देवी समुद्रगुप्त की दत्ता देवी और चंद्रगुप्त द्वितीय की कुबेरनाग और कुमारगुप्त की अनंत देवी। तो देखा जाए तो कैसा बनेगा, तीन एक दो चार, यानी कि सी वाला ऑप्शन इसका करेक्ट है। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। ओके <clears throat> अगला देखिए, नीचे दो व्यक्तित्व दिए हुए गए हैं, एक कथन है दूसरा कारण है, आपको बताना कौन सा ऑप्शन सही है। फाह्यान चंद्रगुप्त द्वितीय के शासन में आया था, बिल्कुल सही है। उसने चंद्रगुप्त द्वितीय को अपनी राजधानी पाटलिपुत्र से शासन करते हुए वर्णन किया है, ये गलत है, तो ए सही है, आर गलत है। ठीक है, अगला देखिए, निम्न में से कौन सी गाथा को श्रीहर्ष ने अपनी कृति नैसद्य चरित में वर्णित किया है? नल और दमयंती। ठीक है, आगे प्रश्न देखते हैं, निम्न में से असत्य कथन चुनना है। ऐत्रेय ब्राह्मण ऋग्वेद का ब्राह्मण है, सही है। कौशिकी ब्राह्मण भी ऋग्वेद का है, दोनों ऐत्रेय कौशिकी ब्राह्मण ऋग्वेद संबंधी, ये बिल्कुल सही है। अब ये क्या कह रहा है, इनमें से कोई भी सही नहीं है, बिल्कुल नहीं, ये तो सारे सही है ना, तो ये कथन क्या है, असत्य है, यानी डी वाला असत्य है। नचिकेता और यम का संवाद कठोपनिषद में कितने बार बता दिया और कितने बार ये आता है। जमोरिन का संबंध किससे था दोस्तों? कालीकट, ठीक है, कालीकट, कालीकट से संबंधित है। ठीक है, <clears throat> आगे बढ़ते हैं, चलिए। निम्न में से यज्ञों और उनके आयोजकों के के कुमेल को सम्मिलित करना है, मतलब कि जो कुमेलित है उसको बताना है। वाजपेयी सम्राट, अश्वमेध स्वराट, पुरुषमेध विराट, लेकिन सर्वमेध एक राट से संबंधित नहीं है, तो डी वाला ऑप्शन इसका करेक्ट है। ठीक है, अगला देखिए, रंगपुर की खुदाई में मिली सामग्री, हमने आपको बताया था रंगपुर सौराष्ट्र में अवस्थित है, तो कहाँ क्या मिला था वहाँ पर? पुरानी तांबे की कुल्हाड़ी, मनके और मिट्टी के बर्तन मिले थे, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा भाई? बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। वैपुल्य सूत्र किससे संबंधित है दोस्तों? ये बौद्धों से संबंधित है। ठीक है, वैपुल्य सूत्र। अगला देखिए, आंध्र और शिशुनाग वंशों के बारे में विश्वसनीय जानकारी मिलती है मत्स्य पुराण से। ठीक है, मत्स्य पुराण से आंध्र और शिशुनाग वंशों के बारे में जानकारी मिलती है। नासिक गुफा अभिशिलालेख किसके द्वारा जारी किया गया था? गौतमी बालश्री के द्वारा दोस्तों ये जारी किया गया था। तो दोस्तों ये थे दो सौ प्रश्न, हालांकि दो सौ नहीं करे हमने, डेढ़ सौ से तो ऊपर किए होंगे, लेकिन ये सारे के सारे इंपॉर्टेंट है क्योंकि अभी हाल में ही मुख्य परीक्षा, मुख्य परीक्षा प्रवक्ता में सारे के सारे प्रश्न ये पूछे गए थे और इनके आने की संभावना रहेगी directly indirectly Uttarakhand PCS, Uttarakhand lower PCS में। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में। Till then take care and good bye.